अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, वो टॉपिक का नाम है ट्रांसफॉर्मेशन, जो कि बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब है ट्रांसफ़र होना जेनेटिक मटेरियल का डोनर से रिसिपिएंट के अंदर with change their morphology and physiology. Donor से जैसे रिसिपिएंट में जाए और वहाँ पे चेंज लेकर आए मॉर्फोलॉजी और फिजियोलॉजी, इस पूरे प्रोसेस को नाम देते हैं देयर को ट्रांसफॉर्मेशन है। बेसिकली जेनेटिक मटेरियल कौन था, कैसे पता लगा, इस पूरे टॉपिक में हमने इसको डिस्कस करना है। एक साइंटिस्ट जिसका नाम है ग्रिफिथ, ठीक है, इसने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था माइस के ऊपर और एक बैक्टीरिया जिसका नाम स्ट्रेप्टोकोकस निमोनाई, इन दोनों के ऊपर एक्सपेरिमेंट परफॉर्म हुआ था। इसने स्ट्रेप्टोकोकस निमोनाई जो बैक्टीरिया है दो तरह के हैं, एक है आर टाइप और एक है एस टाइप। जो आर टाइप है इसको आर टाइप इसलिए कहते हैं क्योंकि रफ कॉलोनी बनाता है, एस टाइप को इसको एस टाइप इसलिए कहते हैं क्योंकि स्मूथ कॉलोनी बनाता है। आर टाइप ए विरुलेंट है, ये इतना ख़तरनाक नहीं है, जहरीला नहीं होता, टॉक्सिक नहीं है, जबकि एस टाइप विरुलेंट बैक्टीरिया ये नुकसान देता है, डिजीज़ कोज करता है, ये विरुलेंट बैक्टीरिया है। आर टाइप की सबसे बड़ी पहचान इसके ऊपर पॉलीसेकेराइड का कोट एब्सेंट होता है, जबकि एस टाइप के ऊपर सबसे बड़ी पहचान इनके ऊपर पॉलीसेकेराइड का कोट प्रेजेंट होता है। एक्सपेरिमेंट क्या किया, जब आर टाइप जो जहरीला नहीं है जब माइस के अंदर दाखिल किया तो वो माइस रिमेन अलाइव, वो जिंदा रहा, ए विरुलेंट रहा। जब एस टाइप जो ख़तरनाक बैक्टीरिया है जब माइस के अंदर दाखिल किए तो माइस मर गया क्योंकि उसके अंदर विरुलेंसी आ गई, जहरीलापन आ गया और वो चूहा मर गया। फिर इसने एस टाइप इंजेक्ट किए इनटू माइस, ठीक है, वो माइस के अंदर जैसे दाखिल किए तो वो रिमेन अलाइव। वो एस टाइप कौन से थे जो माइस के अंदर दाखिल किए और चूहा मरा नहीं, वो एस टाइप थे, मरे हुए डेड, डेड एस टाइप थे, तो जिसकी वजह से चूहे को कोई असर नहीं हुआ। फिर इसने आर और एस टाइप दोनों माइस के अंदर दाखिल किए, जो एस थे वो मरे हुए थे और जो आर थे वो जिंदा थे। जब दाखिल किए तो चूहा मर गया। अब होना क्या चाहिए था, एस तो मरे हुए थे, चूहे को कुछ नहीं होना चाहिए था, जो कि आर वाले जहरीले नहीं है, टॉक्सिक नहीं है, तो माइस मरा क्यों? तो पता लगा आर टाइप चेंज हो चुके हैं एस टाइप के अंदर। तो हमें यहाँ पे क्वेश्चन अराइज हुआ कि आर टाइप एस टाइप में कैसे चेंज हुए, लगता है कुछ ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, कोई जेनेटिक मटेरियल आगे एक जगह से दूसरी जगह गया है, जिस वजह से आर टाइप ने अपने आप को एस टाइप में चेंज कर लिया। अब यहाँ पे क्वेश्चन आया वो कौन सी चीज़ है जो विरासत को या जेनेटिक मटेरियल को कंट्रोल करता है, वो कौन सा जेनेटिक मटेरियल है जिसकी वजह से आर टाइप एस टाइप में चेंज हुआ है। इसको ढूंढने के लिए आगे साइंटिस्ट आए एवरे और मार्क मैकार्टी। इन दोनों एवरे और मैकार्टी ने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया। इसमें आर और एस टाइप दोनों लिए और एस टाइप मरे हुए रखे, किल्ड रखे। अब जो एस में से थे सारे के सारे कार्बोहाइड्रेट को रिमूव कर दिया, 99.8% रिमूव कर दिया, क्योंकि हमें यही ख्याल था।
कि कार्बोहाइड्रेट है जो ट्रांसफ़र करते हैं जेनेटिक मटेरियल को one side to another side. तो हमने रिमूव किया तो दोनों का दाखिल किया माइस के अंदर, तो माइस क्या हो गया, डेड हो गया। तो पता लगा कार्बोहाइड्रेट जेनेटिक मटेरियल नहीं है। फिर हमने दोबारा आर और एस टाइप लिए और दोबारा ये किल्ड लिए, मरे हुए लिए, और इसमें से प्रोटीन को रिमूव करते हैं 99.8%। फिर माइस के अंदर इंजेक्ट किया तो पता लगा माइस दोबारा मर चुका है। इसका मतलब ट्रांसफॉर्मेशन अभी रुकी नहीं है, अभी तक हो रही है। फिर हमने आर और एस टाइप में से जो कि किल्ड थे इसमें से डीएनए को रिमूव कर दिया 99%। तो फिर इंजेक्ट किया इनटू माइस, जैसे ही माइस के अंदर दाखिल किया तो माइस मरा नहीं, जिंदा रहा। अब वो जिंदा क्यों रहा, तो पता लग गया कि यहाँ पर जो ट्रांसफ़र करने वाला था जो इंफॉर्मेशन को वो डीएनए था। तो DNA as a genetic material है जो कि ट्रांसफ़र करता है खसूसियात को एक जगह से दूसरी जगह। हमें कंफर्म हो गया जेनेटिक मटेरियल कार्बोहाइड्रेट नहीं है, प्रोटीन नहीं है, कौन है, डीएनए है। पर हमें अभी भी इसके ऊपर और ज़्यादा डिटेल चाहिए थी। फिर एक हार्शी और चेस दोनों ने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया बैक्टीरियोफेज के ऊपर। इन्होंने एक वायरस लिया और जिसको सल्फर कल्चर में रखा गया, और जबकि एक वायरस लिया उसको फॉस्फोरस कल्चर में रखा गया। आपको पता होना चाहिए जो डीएनए उसके अंदर फॉस्फेट होता है, सल्फर मौजूद नहीं होता, ये आपने याद रखना है। डीएनए के अंदर फॉस्फेट होता है, ना कि सल्फर होता है। जब इस वायरस को इसके साथ रखा गया तो सल्फर इसकी प्रोटीन के साथ अटैच हो गया, इनकॉर्पोरेट कर गया, क्योंकि सल्फर प्रोटीन का पार्ट है। काफ़ी ऐसे अमाइनो एसिड्स हैं, काफ़ी ऐसे प्रोटीन हैं जिनके अंदर सल्फर की ज़रूरत होती है। तो सल्फर इनकॉर्पोरेट कहाँ कर गया, प्रोटीन के साथ। जबकि ये जो वायरस है इसका जो फॉस्फेट ग्रुप, अ, कल्चर के अंदर जब रखा तो यहाँ पे फॉस्फोरस जो इनकॉर्पोरेट कर गया कहाँ, जेनेटिक मटेरियल डीएनए के साथ अटैच हो गया। अब ये दोनों वायरस लिए और दाखिल किया बैक्टीरिया के अंदर। जब ये वायरस दाखिल हुआ बैक्टीरिया के अंदर तो ये आपको पता है ये जो कैप्सिड है प्रोटीन से बना होता है, तो इसके साथ अटैच है सल्फर। इससे अगली नस्ल जब पैदा हुई वायरस की तो आगे सल्फर आपको नज़र नहीं आया। इसका मतलब जो प्रोटीन है जिसके साथ सल्फर जुड़ा था ये अगली नस्ल तक नहीं पहुंचा। तो कंफर्म होता है प्रोटीन यहाँ पे जेनेटिक मटेरियल नहीं है। ये देख सकते हैं ये जब वायरस रखा था फॉस्फेट कल्चर के अंदर तो ये फॉस्फेट डीएनए के साथ अटैच हो गया। जब ये आगे नस्ल में गया, बैक्टीरिया के अंदर गया, अगली नस्ल जैसे प्रोड्यूस हुई तो आपको वही फॉस्फेट अगली नस्ल पे भी नज़र आता है। तो इसका मतलब जो डीएनए है ये आगे ट्रांसफ़र होता है one generation to another, ना कि प्रोटीन होता है। तो इस एक्सपेरिमेंट से हमें पता लगा जो जेनेटिक मटेरियल है वो ट्रांसफ़र करता है जनरेशन टू जनरेशन, वो ट्रांसफ़र होता है और उस जेनेटिक मटेरियल का नाम क्या है, डीएनए है। जज़ाकल्लाह खैर।